हलो गाईज, विल्कम टू माई चैनल, आज के वीडियो में हम बहुत ही इजी डिजाइन डेकर आए हैं, इस डिजाइन को आप किसी भी प्रजेक्ट में डाल सकते हैं, बहुत ही फुशूरण डिजाइन है, और दो सलाई में बन कर कंप्लीट हो जाती है, इस डिजाइन को बन बनाने के लिए फ्रेंट्स जब फंदा डालेंगे, तो आप अपने हिसाब से डालेंगे, एक फंदा और दो फंदा के सेट पर डिजाइन बनेगी, और डिजाइन को हम सिधी साइड से बनाना स्टार्ट करेंगे, तो चलिए डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं, तो द नारे का फंदा स्लेब करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर डबल फंदा में डाल कर हम पीछे से सीधा बुनेंगे, इसके बाद फंदा को स्लेब कर देंगे, तो उपर वाला जो फंदा है, इसमें से एक बार हम आउ सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे तो यहां देखिए डबल फंदा में डाल गए हम सीधा बुनेंगे फंदा को स्लेप कर देंगे लेकिन ऊपर वाला फंदा लेकर एक बार और सीधा बुनेंगे तो एक फंद हमारा घटेगा, एक फंदा बढ़ जाएगा, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, तो ध्यान से देखिए, डबल फंदा में डाल कर, सिधा बुनेंगे, फंदा स्लिप कर देंगे, फिर उपर वाला फंदा ले करके, इसमें से हम फिर एक बार सिधा बुने भागा आगे करेंगे उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे डपलrd फंदा में डाल कर सिध़ बुनेंगे फंदा को बित जीट कर देंगे लेकिन उपर वाले फंदा में एग बार और सिधा बुनेंगे तो इसी तरीके से पूरी सलाई हम कंप्लिट कर लेते हैं तो देखे फ्रेंट पूरी सलाई हम कंप्लिट कर चुके हैं अब हम उल्टी साइड में बुनेंगे किनारे का फंदा हम सलेब कर लेंगे धागा पीछे करेंगे यहां जिस फंदा को उल्टा बुने हैं उसको हम सीधा बुनेंगे धागा आगे करेंगे डिजाइन वाला यहां दो फंदा है तो इसमें से एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे और एक फंदा स्लीप कर लेंगे धागा पीछे करेंगे जिस फंदा को हम सीधी साइड में उल्टा बुने हैं उसको उल्टी साइड में सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे यहां दो फंदा डिजाइन वाला है तो एक फंदा को हम उल्टा बुनेंगे और एक फंदा स्लेप करेंगे धागा पीछे करेंगे सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे डिजाइन वाला फंदा है दो फंदा तो एक फंदा को हम उल्टा बुनेंगे एक फंदा स्लेप करेंगे धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे तो देखे फ्रेंट पूरी सल लाए हम complete कर चुके हैं दो सलाए में एक डिजाइन हमारी बन गई है आप इसी तरीके से उपर डिजाइन को बनाते जाएंगे इस डिजाइन को जब आप सेडर में बुनेंगे या काइप में बुनेंगे तो बहुत अच्छा लुक आएगा तो यह रही फ्रेंट्स हमारी आज की वीडियो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक तक ते लिए नमस्कार